तो दोस्तों Berojgar Bhatta में अगर आप आधार नंबर से अपना स्टेटस चेक करना चाह रहे हैं, आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर या कोई भी झंझट नहीं है, तो आप बिल्कुल ईजी वे में चेक कर पाएंगे। आपको सिंपली अपने मोबाइल, लैपटॉप, पीसी जिसमें भी आप चेक करना चाहें उसमें चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको आधार यानी कि अपने मोबाइल में गूगल का न्यू पेज ओपन करना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है जन सूचना dot Rajasthan dot G O V dot in. दोस्त इस साइट का लिंक जो है मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दिया है, आप वहां से भी डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। दोस्तों हाल फिलहाल मैं राजस्थान वालों के लिए बता रहा हूं, अगर आप दूसरे राज्य से वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको वहां की साइट चाहिए तो आपको कमेंट बॉक्स में अपने राज्य का नाम ज़रूर बताना है कि आपको कहाँ की साइट चाहिए, कहाँ पे आप जो है आधार कार्ड से Berojgar Bhatta चेक करने का जानकारी चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आप जैसे ही यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ पे पेज दिखाई देगा जिसमें आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे जन सूचना पोर्टल 2019 यहाँ पे क्लिक here दिखा रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से यहाँ पे नेक्स्ट पेज आएगा। यहाँ पे आपको सरकारी योजनाओं में चयन सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितने भी साइट हैं वो ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आने के बाद आपको ऑप्शन दिखाई देगा जो मैं बता रहा हूँ, आपको इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे लेके आना है। नीचे लेकर आने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा, ये आप देख सकते हैं, ये ऑप्शन आपको दिखाई देगा रोजगार या एम्प्लॉयमेंट, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने साइट उपलब्ध करा रखी है, आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इस पेज पे आएंगे। यहाँ से लिंक मैंने कॉपी करके आपको प्रोवाइड करा दिया है, इससे पहले की झंझट आपको कोई भी करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप यहाँ पे आएंगे तो आप देख सकते हैं रोजगार भत्ता के लिए आवेदन की स्थिति, उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं रोजगार भत्ता के लिए आवेदन की स्थिति क्षेत्रवार यानी कि जिलेवार अगर आप देखना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। चलिए मैं आपको आधार नंबर से बता दूं तो आपको ये जो फर्स्ट ऑप्शन दिखाई देगा इसके ऊपर क्लिक करना है। बिल्कुल इजी वे में मैं जानकारी देता हूं हमारे चैनल पे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो अभी इस वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन भी कर लें। और जानकारी पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक और एक शेयर जरूर कर दें। तो दोस्तों आपको यहाँ पे प्रकार चुनना है। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आधार नंबर है, आधार कार्ड से चेक करना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ चुका है आधार नंबर दर्ज करें, और अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएगा रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करें। तो चलिए हमारे पास आधार नंबर है, आधार नंबर सभी के पास होता है, तो हम यहाँ पे आधार नंबर जो है हमारा टाइप कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने 12 अंकों वाला अपना आधार नंबर इनपुट कर लिया है। आप भी अपना आधार नंबर यहाँ पे इनपुट कीजिएगा। उसके बाद आपको एक खोजे का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे पेज जो है रिफ्रेश होगा। रिफ्रेश होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन नाम, फादर्स नेम, यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे मिलेगा आपका। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आप जो है चेक करेंगे कि आपका कहाँ कहाँ पे अप्रूवल हो चुका है। दोस्तों मैंने 2017 में रजिस्ट्रेशन किया था। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं 2017 में मेरा यहाँ पे अप्रूवल हो चुका था, लेकिन मेरा यहाँ पे जो है इस फॉर्म को रोक दिया गया था। इसका रीज़न यहाँ पे आपको दिया जाएगा। ये जो मैसेज आप दिखाई दे रहे हैं इस मैसेज में आपको रीज़न दिखाई देगा। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे रीज़न आप चेक कर सकते हैं, स्पष्ट लिखा हुआ है remark you have already avail the scholarship, यानी कि जो मैंने अकाउंट नंबर दिया था उस अकाउंट नंबर में मेरी स्कॉलरशिप आई हुई थी। अगर आप ऐसी गलती ना करें, अगर आप जो है इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो इसमें एसबीआई बैंक का अकाउंट ही वेरी यानी कि कम इसमें मांगा जाता है। इसके अलावा और बैंक के अंतर्गत ये Berojgar Bhatta नहीं आएगा। मैंने खुद ऑफिस में फ़ोन करके जानकारी ली है, उसका वीडियो भी कॉल रिकॉर्ड मैंने डाल रखी है चैनल पे, वो आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जिस भी अकाउंट में आपकी किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति आई हो, चाहे वो समाज कल्याण की हो या फिर कोई भी छात्रवृत्ति आई हो, तो आप वो अकाउंट ना लगाएं, बेहतर होगा। क्योंकि यहाँ पे जिन भी लोगों की छात्रवृत्ति आई हुई है उन्होंने अकाउंट लगाया था, तो उनके अकाउंट में यहाँ पे स्कॉलरशिप आने की वजह से Berojgar Bhatta नहीं मिला था। हालांकि एक यहाँ पे मुझे 2 साल हो गए हैं, मैं इसे रिन्यू करा के दोबारा से अप्लाई करूँगा, तो आप भी एक साल बाद इसे रिन्यू यानी कि दोबारा से भर सकते हैं अगर आपको पैसा नहीं मिला हो तो। इसकी जानकारी भी मैं चैनल पे वीडियो बना के आपको बताऊंगा मेरा खुद का करके, तो आप इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। इस वीडियो में हम 2500 लाइक्स का टारगेट करते हैं, आप जरूर कंप्लीट करेंगे। और दोस्तों अगर आप भी Berojgar Bhatta से संबंधित पल पल की अपडेट चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेगा, क्योंकि हमने आधार कार्ड से बता दिया है कैसे जो है आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं।